Hare Krishna and good morning dear students, your today's class second subject is GK, आज आपकी class का second subject है GK, so I'll have to take out your general awareness book, आप सभी अपनी GK subject की book, जिसका नाम क्या है General Awareness, सभी निकालेंगे, आज हम इसमें new topic पढ़ेंगे, Dear student, आज का हमारा topic है My body, these are some parts of my body, देखिए, ये girl का picture है और ये girl की body, Body किसे बोलेंगे, जो हमारा शरीर होता है, उसे हम बोलते हैं Body, और ये बहुत सारे parts से मिलकर बनी होती है, तो हमें यहाँ पर उस body parts के नेम पढ़ने हैं, These are some parts of my body, देखिए, यहाँ पर सबसे पहरे जो arrow का निशान दिखाई दे रहा है आपको, ये क्या है Head, इसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, सिर, तो ये क्या है, Head, ओकी, उसके बार यहाँ पर जो गर्ल के कान है, कान को arrow के बार, ये क्या बुरा, Ear, ओकी, इंग्लिश में कानों को क्या बुलेंगे, Ear, और Ear क्या है, हमारे body का part है, तो इसे body part बुलेंगे, और इसका नेम क्या हो गया, Ear, आप देखिए, यहाँ पर इ क्या बुलेंगे, Nose, ओकी, अब देखिए, गर्ल का मुह है, तो मुह को हम क्या बुलते है, Mouth, अब गर्ल की हाथ है, तो हाथों को क्या बुलेंगे, Hand, और हाथों के अंदर जो उंगलिया होती है, उसको क्या बुलते है, Fingers, और पैरों को, पैरों को, ले, ओकी, सभी की body मे parts होते हैं, इन body parts के द्वरां हम सभी काम कर पाते हैं, जैसे, आइस से हम देखते हैं, हैना, और ER से हम क्या करते हैं, सुनते हैं, हाथ, अगर हमारे हमारे पास हाथ हैं, तो हम हाथों की वज़े से किसी चीज़ों को पकड़ पाते हैं, अब सोचो हमारे हाथों में अगर finger न शो दो नेक्स पेज, यहाँ पर नेक्स पेज पर क्या है, fun corner, यहाँ पर body parts से related एक rhyme दी हुई है, इस rhyme कर तुनिये, I have two little eyes to look around, I have two little ears to hear each sound, I have one little nose to smell what sweet, I have one little mouth that likes to eat, यहाँ पर यह जो बॉआ है, I have two little eyes, मेरे पास दो आखी हैं, किसलिए देखने के लिए आसपास to look around, देखने के लिए, I have two little ears, मेरे पास दो कान हैं, किसलिए कुछ भी सुनने के लिए, कान क्या करते हैं, सुनने का अबर करते हैं, I have one little nose, मेरे पास एक छोटी सी नाग है, to smell what sweet, smell करने के लिए किसी भी चीज़ को, अगर आपको smell आती है, तो वो किस से आती है, nose से, nose से क्या करते हैं, हम smell लगते हैं, I have one little mouth that likes to eat, mouth किसलिए होता है, खाना खाने के लिए, okay, draw two eyes, two ears and one nose on this face, आज आपका work है, आपको क्या करना है, यह boy का picture है, आपको circle में करना आता है, circle बनाना आता है, यहाँ पर circle से आप boy की eyes बनाएंगे, फिर half circle से, ऐसे circle से आपको क्या करना है, boy की eyes बनाना है, ओके, उसके बाद half circle से boy के कान बनाना है, ऐसे, और one nose, nose भी हमें बनाना है, nose आपको इसे half circle से बनाना है, ऐसे आपको इस picture को complete करना है, turn the page, देखे, my body helps me, मेरी जो body है, वो मुझे कैसे help करती है, मैं बोड़ी के जो पार्ट से वो कैसे help करते है, I see with my eyes, हम आपकों से क्या करते है, देखते है, I hear with my ear, हम ear से क्या करते है, सुनते है, I smell with my nose Nose से क्या करते हैं, हम smell लेते हैं I touch with my tongue यह क्या है, tongue Tongue से क्या करते हैं, हम taste लेते हैं I touch with my hand हम हादों से क्या करते हैं, किसी भी चीज़ को छू सकते हैं, touch करते हैं Dear students, आज आपको body parts में एक activity भी करना है Which body part do you use for each of this? Now the picture, आपको क्या करना है यहाँ पर इन picture को देखना है, कि बच्चे क्या कर रहे हैं और फिर सामने वाली picture से आपको match करना है देखे, यहाँ पर इन्होंने first picture को match करके बताया है यह girl का picture है, girl क्या कर रहे है, flower की smell ले रही है अब smell कैसे लेते हैं, आप nose से तो आप देखे, यहाँ पर nose का आए, यह तो इस picture को nose से match कर दिया है यहाँ पर यह girl क्या कर रहे है, ice cream का test कर रहे है test हम किसे लेते हैं, tongue से तो आपको क्या करना है, इस picture को tongue के picture से match कर देना है यह बार का आपको pencil से ही करना है, उसकी बार देखिए, यहाँ पर यह girl है, इसके हाथों में क्या है, खरगोष, rabbit खरगोष को क्या बलता है, rabbit, तो यह rabbit को क्या कर रहे है, touch कर रहे है, touch किसे कर रहे है, हाथों से यह भार का picture हम यहाँ तिसको match कर देना है, आप, यह boy का picture है, boy क्या कर रहा है, बुक में देख रहा है तो हम देखते किसे हैं, see with eyes, ice से हम देखते हैं, तो eyes का picture यहाँ है, इस picture से हम pencil से इसको match कर देगे उसके बाद यह वाइ जो है यह फोन पर बात कर रहा है और फोन कानों पर लगा कर सुन रहा है तो हम year से क्या करते हैं सुनते हैं तो यहाँ year के picture से हम इसको match कर देंगे यहाँ आपका body parts related activity work है जी के subject में जो आपको complete करना है और तो मुझे send करना है साथ ही साथ आपको बताना भी है body parts name ओकी Now our class is bind up, Hare Krishna all of you